आइए सुनते हैं यशपाल जैन जी की कहानी, महानता का रहस्य। नेपोलियन बहुत बड़ा सम्राट हुआ, वह बड़ा पराक्रमी था, बड़ा योद्धा था। उसने बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी और उनमें जीता। पराक्रमी होने के अतिरिक्त नेपोलियन में बहुत से गुण थे। नींद पर उसका इतना अधिकार था कि घोड़े की पीठ पर बैठा बैठा वह घंटों सो लेता। उसके साथ कोई कुछ भलाई कर देता तो वह उसे कभी भूलता नहीं था। जिन दिनों वह स्कूल में पढ़ता था, उसे फल खाने का शौक था। कभी कभी उसके पास पैसे नहीं होते थे तो एक फल वाली भली मानस बुढ़िया उसे फल उधार दे देती थी। उसके कुछ पैसे देने को रह गए तो सम्राट हो जाने के बाद नेपोलियन एक दिन उस शहर में गया और उसकी दुकान पर जाकर न केवल उसके पैसे चुकाए, उसके लड़के को सैनिक स्कूल में पढ़ने के लिए भेज दिया। आखिर नेपोलियन वाटरलू की लड़ाई में पराजित हो गया। उसे सेंट एल्बा में बंदिक बनाकर रखा गया। नेपोलियन को टहलने की आदत थी। एक दिन शाम को वह टहलने निकला। उसकी परिचारिका साथ थी। थोड़ा आगे निकलने पर परिचारिका ने देखा, सामने से एक वृद्धा अपने सिर पर कुछ सामान रखे चली आ रही है। पगडंडी संकरी थी। उसने बढ़कर वृद्धा से कहा, सम्राट आ रहा है, एक तरफ़ हो जाओ। नेपोलियन ने यह सुना तो बोला, मदाम बूढ़े और बोझ से दबे व्यक्ति का आदर करो। इतना कहकर वह स्वयं पगडंडी के एक ओर खड़ा हो गया और बुढ़िया को रास्ता दे दिया। बिना बड़े हृदय के कोई महान नहीं बन सकता। धन्यवाद।